Hello everyone, welcome back. और आज की इस वीडियो में बात करेंगे packet filtering के बारे में। तो पैकेट से रिलेटेड जो है हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था, जिसके अंदर हमने TCP/IP प्रोटोकॉल के कॉन्सेप्ट जब हम डिस्कस कर रहे थे तो वहाँ पे हमने ये पढ़ा था कि जो हमारा ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल है उसके अंदर जब डेटा हमारा ट्रांसफ़र होता है तो उसके अंदर जो है हमारा जो डेटा है वो पैकेट्स की फॉर्म में कन्वर्ट होता है एंड then वो पैकेट्स जो है हमारे ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल के अंदर यूज़ किए जाते हैं इन्फॉर्मेशन को सेंड करने के लिए। तो वो जो हमारा पैकेट है वो हमारा सिक्योर्ड वे में सेंड होता है ओवर द इंटरनेट. इसके लिए जो हम packet filtering के प्रोसेस को यूज़ करते हैं और उसी प्रोसेस को जो है आज हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो जो हमारा packet filtering का जो प्रोसेस है ये बेसिकली हमारा firewall पे ऑपरेट होता है। अब firewall बेसिकली आपका एक एंटी security सॉफ्टवेयर होता है, एंटीवायरस सॉफ्टवेयर होता है। तो ये जो है हमारा packet filtering का प्रोसेस वो firewall पे ऑपरेट होगा और ये जो है हमारा ऑपरेट होता है नेटवर्क Layer 3 पे। अब इस नेटवर्क लेयर को जो हम Layer 3 के नाम से भी जानते हैं और ये Layer 3 होती है हमारी OSI model की। और OSI model की अगर मैं बात करूँ तो OSI की फुल फॉर्म होती है हमारी ओपन सिस्टम Interconnection मॉडल और इसी को जो हम OSI model के नाम से जानते हैं। अब जो हमारा OSI model होता है ओपन सिस्टम Interconnection मॉडल, अब इसके नेम से ही सजेस्ट होता है कि जो हमारे Interconnection के लिए यूज़ होता है, हमारे कोऑर्डिनेशन के लिए यूज़ होता है। तो हमारा OSI model जो है बेसिकली हमारा एक कॉन्सेप्चुअल मॉडल होता है जो कि हमें कॉमन बेसिस पे जो है ISO स्टैंडर्ड्स के जो कोऑर्डिनेशन कोड होते हैं उनकी हेल्प से जो है हमें Interconnection प्रोवाइड करता है बिटवीन द सिस्टम। तो हमारे OSI model के अंदर जो है ISO स्टैंडर्ड के जो कोड होते हैं उनको फॉलो करते हैं हम और उन्हीं की हेल्प से जो है हम दो डिजिटल डिवाइसेस के बीच में ऑल ओवर द वर्ल्ड कहीं से भी जो है नेटवर्क एस्टेब्लिश करते हैं। तो जब हम हमारा डेटा सेंड करते हैं वो जब पैकेट की फॉर्म में सेंड होता है तो वो ISO स्टैंडर्ड के जो कोड होते हैं उनकी firewall पे जो security होती है वहाँ से वो डेटा प्रोसेस होता है, वहाँ से वो पैकेट्स प्रोसेस होते हैं एंड देन वहाँ से जब वो प्रोसेस क्लियर होता है, प्रोसेस चेक होता है, देन उसके बाद जो है हमारा डेटा सिक्योरली packet filtering की प्रोसेस से पास करने के बाद जो है वो सेंड किया जाता है। अब यहाँ पे आप इसका एक डायग्राम देख सकते हैं जो कि जनरल ओवरव्यू है कि आपका packet filtering काम कैसे करता है। इसको डिटेलिंग में भी हम समझेंगे, बट यहाँ पे मैं आपको इस डायग्राम की हेल्प से समझाता हूँ कि बेसिकली जनरल ओवरव्यू में जो है आपका packet filtering किस तरीके से काम करेगा। अब एक तरफ है हमारा ट्रस्टेड नेटवर्क जहाँ पे जो है हमारा डेटा सिक्योर होगा और दूसरी तरफ है इसके अंदर हमारा अनट्रस्टेड नेटवर्क जहाँ पे जो है हमारा डेटा सिक्योर नहीं होगा, यानी कि वहाँ पे साइबर अटैक्स होने के चांसेस जो है ज़्यादा है। तो आप देख सकते हैं दोनों साइड जो है हमारे पैकेट्स हैं, यानी इंफॉर्मेशन है जो कि फाइल की फॉर्म में स्टोर है, जिन्हें हम पैकेट बोलते हैं। अगर ये पैकेट जो है इस firewall रूल सेट को जो है क्लियर करते हैं, इस firewall रूल सेट को आप बोल सकते हैं ये हमारा एक security चेक है। अगर वो इस security चेक को क्लियर करते हैं देन हमारा क्या होगा, पैकेट जो है वो ट्रांसफ़र हो जाएगा।
अदरवाइज जो है हमारा डेटा जो है वो पैकेट की फॉर्म में जो है वो ब्लॉक कर दिया जाएगा या फिर डिस्कार्ड कर दिया जाएगा। सेम चीज़ हमारी अनट्रस्टेड नेटवर्क की तरफ से है, अगर वही पैकेट अनट्रस्टेड नेटवर्क की फॉर्म में आता है और वो firewall security के रूल सेट को पास नहीं कर पाता है तो वो भी जो है हमारा ब्लॉक कर दिया जाएगा। अब यहाँ पे दोनों प्रोसेस है, चाहे वो ट्रस्टेड नेटवर्क हो या फिर वो हो अनट्रस्टेड नेटवर्क। अगर आपका पैकेट जो है वो सिक्योर नहीं है और वो firewall security चेक की टेस्ट को पास नहीं कर पाता है तो उसके बाद जो है पैकेट्स को ब्लॉक कर दिया जाता है या फिर डिस्कार्ड कर दिया जाता है, जिसकी वजह से जो इन्फॉर्मेशन, जो डेटा आप सेंड करना चाहते थे वो सेंड नहीं हो पाएगा। तो ये जो है हमारा जनरल और बेसिक सा ओवरव्यू है। इसके अंदर कुछ बहुत ज़्यादा कोडिंग का या फिर कुछ ऐसे अल्टरनेटिव लॉजिक्स नहीं है जो कि इस कॉन्सेप्ट को डिफ़िकल्ट बनाते हैं। तो packet filtering की जो प्रोसेस है, जैसा कि अभी आपको मैंने बताया, ये प्रोसेसिंग होती है हमारी डिसीजन बेस्ड। अभी डिसीजन बेस्ड क्यों होगी? क्योंकि अभी हमने डायग्राम में समझा कि अगर वो firewall रूल सेट को क्लियर करता है तो ही वो डिसीजन लेगा कि उसके डेटा को वो पैकेट को सेंड करेगा, अदरवाइज वो उस डेटा को, उस पैकेट को ब्लॉक कर देगा या फिर डिस्कार्ड कर देगा। अब ये जो हमारा packet filtering firewall का प्रोसेस है, ये जब डिसीजन लेता है तो ये चेक करता है हमारे कुछ नेटवर्क एड्रेसेस, पोर्ट्स और प्रोटोकॉल। तो इन तीनों प्रोटोकॉल, एड्रेस और पोर्ट्स के पास से होता हुआ जो है हमारा security चेक गुजरता है, जिसके अंदर सभी हमारे नेटवर्क एड्रेसेस चेक होते हैं। अब जो हमारा packet filtering का प्रोसेस है, packet filtering firewall का, ये हमारा बहुत ही फास्ट होता है बिकॉज इसके अंदर जो है कुछ बहुत ज़्यादा लॉजिक नहीं है। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि बिहाइंड द सीन डिसीजन लेने के लिए कुछ ज़्यादा बड़े लॉजिक नहीं है, कुछ ज़्यादा बड़े कोड्स नहीं है। सिंपली उसको क्या करना है, सिर्फ ये चेक करना है कि जो हमारा पैकेट है क्या वो सिक्योर वे में सेंड हो पाएगा या नहीं। अब इसके लिए जो है वो हमारे इंटरनल पैकेट की या फिर डेटा की इंटरनल इंस्पेक्शन नहीं करता है। ये जनरली जो है नॉर्मली जो है हमारा क्या कर देगा, ओवर द traffic network की हेल्प से जो है हमारे डेटा को सेंड कर देगा, अगर हमारी पैकेट फाइल सिक्योरली सेंड हो सकती है तो। और ये फास्ट इसलिए भी होता है क्योंकि ये हमारी कोई भी अल्टरनेटिव इंफॉर्मेशन या फिर स्टेट इंफॉर्मेशन स्टोर नहीं करता है, जैसे कि बाकी कॉन्सेप्ट यूज़ करते हैं। बाकी कॉन्सेप्ट जो होते हैं साइबर security के, वो जो भी हम कॉन्सेप्ट यूज़ कर रहे हैं उसकी स्टेट इंफॉर्मेशन रखते हैं कि जस्ट लाइक वो हमारी इंफॉर्मेशन सेंड हुई या नहीं हुई तो कितने परसेंट हुई और कौन-कौन सी उसकी एक्नॉलेजमेंट साइंस है जो हमें रिसीवर से या फिर सेंटर से मिलते हैं। तो इस टाइप की स्टेट इन्फॉर्मेशन को जो है हमारा packet filtering स्टोर नहीं करता है। तो इस वजह से भी जो है हमारा packet filtering firewall का जो प्रोसेस है ये बहुत ही ज़्यादा फास्ट और एफिशिएंट होता है। अब इसके लिए जो है हमें मैनुअली जो है हमारे ओपन पोर्ट्स को चेक करना पड़ता है फॉर ऑल ट्रैफिक, और उसी की हेल्प से जो हमें फ्लो पता चलता है firewall का कि हमारा डेटा सिक्योर है या नहीं। अब इसको मैं लेमन लैंग्वेज में समझाऊं तो हमारे जितने भी पोर्ट्स होते हैं जो कि हमारे डेटा रिसीविंग के लिए यूज़ होते हैं, डेटा सेंडिंग के लिए यूज़ होते हैं, तो जब कोई भी traffic होता है उन पोर्ट्स के ऊपर, मींस कोई दूसरा कनेक्शन एस्टेब्लिश है उन पोर्ट्स के ऊपर, तो वो जो है मैनुअली हमारा packet filtering का प्रोसेस चेक करेगा। अगर कोई दूसरा डिवाइस, कोई दूसरा कंप्यूटर या कोई दूसरा हमारा अल्टरनेटिव मॉडर्न डिवाइसेस अगर उस पोर्ट से कनेक्टेड है तो हमारा डेटा सेंड नहीं हो पाएगा। ये भी जो हमारा packet filtering का प्रोसेस जो है चेक करता है। अब हम packet filtering firewall के जो प्रोसेस को है आज के टाइम पे इतना सिक्योर नहीं माना जाता, बिकॉज अभी मैंने आपको बताया ये बेसिकली क्या करता है, जस्ट आपका एक्सटर्नल इंस्पेक्शन करता है कि आपका डेटा क्या सिक्योरली सेंड हो सकता है। अब ये चीज़ ऐसा भी हो सकती है कि कोई फाइल आपकी सिक्योरली सेंड हो जाए बट उसके अंदर वायरस हो, ये चीज़ हो सकती है, पॉसिबल है आज के डिजिटल वर्ल्ड में। तो इसी रीज़न की वजह से है ये जो है हमारा सिक्योर नहीं माना जाता। और इसके सिक्योर ना होने का एक रीज़न ये भी है कि जब ये फाइल को चेक करता है तो ये सिंपली क्या कर देता है, अगर फाइल में कोई भी वायरस मिलता है या फिर इनसिक्योरिटी मिलती है, कोई वल्नरेबिलिटी मिलती है, तो ये सिंपली क्या कर देता है, उस traffic को जो है फॉरवर्ड कर देता है, मीन्स हमारे सिस्टम पे कनेक्ट नहीं होने देता या फिर नेक्स्ट पोर्ट के पास जो है वो फॉरवर्ड कर देता है। और इसी वजह से जो है हमारे जो भी malicious traffic होते हैं जो कि सेंड किए जाते हैं with the hacking tools by hacker, तो वो जो malicious traffic है, malicious कोड है या फिर malicious फाइल्स है, वो हमारे पोर्ट पे एक्सेप्टेबल नहीं होती। अब एक्सेप्टेबल ना होने का मीनिंग है, अभी मैंने आपको बताया, अगर कोई फाइल है जो कि हमारे सिस्टम पे सेंड की जा रही है और packet filtering firewall जो है वो डिटेक्ट कर लेती है कि ये जो हमारा traffic आ रहा है ये malicious है, मींस इसके अंदर कुछ हैकिंग होने के चांसेस हो सकते हैं, तो वो सिंपली क्या करेगी, जिस पोर्ट पे हमें डेटा रिसीव करना था उस पोर्ट से जो है उस डेटा को वो एक्सेप्ट नहीं करेगी, इंस्टेड वो क्या कर देगी, फॉरवर्ड कर देगी उस traffic को। जबकि अगर हमें security कॉन्सेप्ट्स की तरफ से देखें, security पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, तो उसे जो है उस डेटा फाइल को जो है ब्लॉक कर देना चाहिए था ताकि वो हमारे सिस्टम में इन फ्यूचर एंटर ना कर सके। तो इसी रीज़न की वजह से जो हम packet filtering के प्रोसेस को सिक्योर नहीं मानते हैं। और इसका जनरल ओवरव्यू और जनरल जो भी इसकी प्रोसेसिंग है, वर्किंग है, आप इस डायग्राम की हेल्प से समझ सकते हैं, जो कि एक इम्पोर्टेंट डायग्राम है packet filtering के प्रोसेस को समझने के लिए। Thank you.